डोस्तों अनलेशिस में काफी मजा रहोगो आपको अपके इतने ज़्यादा पोजेटिभ कमेंट आ रहे हैं काफी कोछ आपको सीखने को मिल रहे हैं पर ज़र दरसल आप यहाँ पर देखेंगे इसलों मैंने डिसिजन लिया है कि आप लोग के काफी देखेंगे कि bank nifty की अलग वीडियो और nifty 50 की अलग वीडियो जैसे कि हम करते थे और nifty 50 वाली वीडियो में nifty financial services को भी हम समझ लेंगे अब यहाँ पर situation को समझो बैंक nifty में हमने एक channel के formation का discussion किया था मैं आपको इससे दिखाता हूँ इस channel के formation का discussion की अथा उपर की तरफ resistance की track कर रहा है ध्यान से देखो क्या market ने आज यहीं पर resistance की track किया बिल्कुल यहीं पर resistance की track किया है और नीचे देखो हमने इस trend line का भी discussion की अथा यह trend line हमारी कहां पर बन रही थी one day के time frame पर क्या market ने इसका breakdown दिया है अगर आप one day के time frame पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर क्या दिखाई देगा भई मैं आपको हमेसे कहता हूँ अगर यह zone है इस market इस तरीके से नीचे जाके इस तरीके से आपको closing दे देता है तो इसे आप as a breakdown consider करके नहीं चल सकते इसे आपको as a support consider करके चलना पड़ेगा पर breakdown आप इसे कह सकते हैं अगर आपको candle की closing नीचे मिल रही है आप इसे breakdown कहके consider कर सकते हैं यहाँ पर आप देखो साप साप market में support लेके bounce कराया है और एक आपको काफी positive एक grain candle भी दिये इसका भी हम discussion करेंगे बेफिकर रहे हैं काफी चीजों का यहाँ पर discussion करने वाले हैं इसे भी हम detail में समझेगे और क्या-क्या चीज़े यहाँ पर समझने लाएक है दूसरी चीज समझो market में नीचे हमने एक trend line का भी discussion किया था क्या market में इसी trend line के पास में support लिया है बिल्कुल support लिया है हमने यहाँ पर एक और discussion किया था कि यहाँ पर एक और support जोने कौन सा support जोने 47,000 का round level इतने simple simple से आपके साथ discussion किये गए थे दूसरी चीज यहाँ पर समझो market ने यहाँ पर rejection लिया previous day closing से भी नीचे है और आपको previous day low का breakdown दिया इस trend line का भी breakdown दिया काफी बहतरी न आपके लिए setup बने है previous day low के breakdown वाले setup बने है आपके लिए previous day closing का breakdown वाला setup आपके लिए बनाए तो आपके लिए यहाँ पर काफी बहतरी न setup भी बनते हुए दिखाई दिये है अब हमारे लिए थोड़ी सी जरूरी चीज़े हो गई है इस वाली zone को समझेना हमारे लिए थोड़ा जरूरी हो गया है चलो marketer यहाँ पर support लेके आपको bounce कराया तो हमारे लिए अगले resistance की possibility क्या थी भी यही trend line हो सकती थी भी अगर market इसी channel में गोमना चाता तो market ही पर resistance की direct कर रहा था लेकिन market ने इसका breakout भी दिया इसे retest किया और फिर से अच्छे कासे volume के साथ इसका फिर से breakout दे के price उपर की तरफ आपको sustain करता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा धियान देंगे तो यहाँ पर आपको एक चीज और दिखाई दे रही है कौन सी चीज दिखाई दे रही है market में यहाँ पर एक channel का formation आपको होते वे दिखाई दे रहा है आप इसे flag and pole भी आपको एक pole भी दिखाई दे रहा है और एक बहतरिन सा आपको एक flag pattern तो उपर की तरफ अगर market support लेने के mood में हैं, तो उपर की तरफ हमारे लिए important resistance कहां पर रहने की possibilities हो सकती हैं, 48,000 के पास में आपके लिए यहां पर एक resistance रहने की possibilities हो सकती हैं, आई अब इन सारे चीजों को थोड़ असा detail में समझते हैं, जिससे कि आपको market में थोड़ इसी clarity मि सके कि आपके लिए नया setup क्या होना चाहिए और आपको किस तरीके से market में काम करना चाहिए, अगर आप मेरे setup, मेरे strategies समझना चाहते हैं, तो फिलाल 75% का off कर दिया गया है, आपके लिए नीचे description में आपको application का link मिल जाएगा, आई ये फिलाल आप video को like करके यहां पर आ आता है, कि अगर market ऊपर जाएगा, तो जाएगा कहा तक, पहले हमने discussion किये थे, अब जो ये levels हमने करे ड्रो कर रखे थे, इन्हें में सारे चीज़ों को remove कर देता हूँ, क्योंकि अब जो हम करेंगे, क्योंकि हमारे पास नया लोग आ चुका है, तो सारी planning आपको नए लोग के according करने चाहिए, क्योंकि जब हम Fibonacci draw करते हैं, आपको एक high चाहिए, एक low चाहिए, हमारे पास high भी है, ये रहा high और ये है हमारे पास low, हमने इसे draw कर लिया, क्योंकि हम इसे के according देखेंगे कि आपके लिए, किस तरीके से काम करना है, कौन सी चीज़ आपके लिए बहतर 6 का zone, फिर आपके लिए हो गया 0.382 का, इसके आज पास, फिर आपके लिए interesting हो गया 0.5 का, फिर आपके लिए थोड़ा और interesting हो गया 0.618 का, ठीक है, अभी इतनी चीज़े हम यहाँ पे draw कर लेते हैं, ये चीज़े आपको दिखाई दे गई, अब यहाँ पर धियान से राउंस करा, ये हमारे लिए काफी important level था, round level, ठीक है, अब इस channel, जो इस channel बनाता हुआ market चल रहा था, इसका भी हमें breakout मिल चुका है, वो भी हमें दिखाई दे रहा है, इसके बाद नजदी की resistance हमारे लिए कौन सा था, इस वाले zone में बन सकता था, क्यों बन सकता था, क्यों आपको Fibonacci से एक idea लग जाता है, ठीक है, क्योंकि indicators आपको, या price action आपको सिर्फ एक idea ही दे सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल clear clear कोई भी नहीं बता सकता, वहां से एक idea लग जाता है, भई हमें, देखो market ने इसे के असपास closing दे दी, लेकिन जैसे market इसे touch कर आता, तो यहीं पर exit कर सकते थे, या फिर अगर market इसे breakout दे के ऊपर चल रहा है, हम अपने stop loss को trail कर सकते थे, तो काफी बहतरी न आपको ideas लग जाते हैं, जिससे कि आपको market के बारे में clearities नजर आने लगती है, फिलाल सवाल उठता है, इस वाली situation के बाद आपके लिए market में क्या-क्या possibilities हो सकती ह हैं, उन चीजों का discussion करना थोड़ा जरूरी हो जाता है, आईए एक बार हम यहाँ पे one hour के time frame पर आते हैं, अभी Fibonacci पर भी जाएंगे, लेकिन पहले कुछ और situation यहाँ पर समझने की कोसिस करते हैं, market ने एक high बनाया, फिर एक low बनाया, फिर एक high बनाया, फिर एक low बनाया फिर एक high बना, फिर एक low बना, फिर एक high बना, फिर एक low बना, फिर एक high बना, फिर एक high बना, यह क्या है आपके लिए lower high, यह भी lower high, यह क्या है आपके लिए lower low, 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 तो हमने पहली चीज़ यहाँ पे note करी, जो यह पिछला हमारा lower high था, क्या इस से उप ओपर मार्किट गया है जो यह नया लोवर हई बनाया है नहीं गया है तो इसको मतलब positive scenario market में अभी create नहीं हुआ है अगर market को positive जाना पड़ेगा फिर से ध्यान से समझो अगर market positive जाना चाहता है तो इसे पिछले lower high से उपर जाना पड़ेगा पहली चीज नोट कर ले कि नहीं अगर note कर ली comment में लिख दो yes note कर ली, ठीक है दूसरी चीज note करो, अगर market को उपर की तरह positive जाना है, तो यहीं पे इसी lower high के पास एक और important level है, आपके लिए 48,000 का एक important level, market को इसका भी breakout देना पड़ेगा, note कर ली की नहीं कर ली, तियान से समझो, note कर ली की नहीं, दोस्तों आगे का discussion करने से पहले मैं आपको यह बता दू, यह आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई buy recommendation है, ना है कोई selling recommendation है, यह just educational purpose से बनाए गई analysis वीडियो है, इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी research करने है, अपनी investor की सला लेनी है, क्योंकि profit भी आपको होने वाला है, loss की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है, तो यह दो बाते आपने note कर ली कि नहीं, भाई price action भी बन जाएगा, आपके लिए 48,000 का breakout भी मिल जाएगा, आपके लिए पिछले lower high का breakout भी मिल जाएगा, तो multiple confirmation मिल जाएगे, तो confidence थोड़ा सा बढ़ जाएगा कि हाँ, हम right direction में काम करने की कोशिस कर रहे हैं, क्योंकि हमें proper stop loss का भी तो पता लग जाएगा, कि कौन सा level support की track कर सकता है, कहां पे हम अपने stop loss प्लेस कर सकते हैं, और ऐसे situation पे अगर हमें हैनर मिल जाएगा, या पिन बार बुली स्केंडल मिल जाएगा, तो हमारे लिए और ज़्यादा confidence बढ़ जाता है, क्योंकि हो किसी एक support zone पे formation कर रही है, तो इसको मतलब वहां पे कहीं न कहीं, बायर्स उसे उचालने की कोसिस कर रहे हैं, समझ में आ रही है कि नहीं चीज़े, समझ में आ रही है तो लिख दो comment में समझ में आ रही है, और मजा आ रहा है, मजा रहा है कि नहीं आ रहा है, आईए discussion आगे बढ़ाते हैं, वीडियो काफी बढ़ा हो जाता है, समझाने समझाने में, लेकिन आपके positive comment हिम्मत देते हैं, कि वीडियो कितना भी बढ़ा हो जाए, आपको समझने में मजा रहा है, तो पहले चीज़ हमने note कर ली, कुछ और चीज़े भी किया, यहाँ पर note करने लाएक है, बिल्कुल है, ऐसा तो ज़रूरी नहीं है, मार्केट ने पहले भी अपने lower high के पास आके आपको rejection दिया था, अपके भी पिछले lower high के पास में है, क्या पता rejection ही देखने को मिले, अगर negative side जाने लगा, तो इस trend line के हम फिर से market respect करने की कोशिस कर सकता है, हमार लिए trend line काफी important है, यह trend line हमें कहाँ पर देखी, one day के time frame पे ह हमने यह trend line देखी थी, समझ में आ गई, और अगर इसका break down मिला, तो आपके लिए previous day low भी यही पे बन गया, और 47,000 का round level भी यही पे है, यह दोनों बाते भी note कर लेना, कर ले कि नहीं, आईए वापिस हम वही पे आ जाते है, तो यहापर हमने फिबुनाची draw का रखा है, अ 48,000, जो कि काफी नजदी के आप दिखाई दे रहे हैं, यहां तक आप एक scalping की opportunities देख सकते हैं, इसका breakout मिलता है, तो आपके लिए अगला important resistance, 0.382 का हो जाएगा, जो कि है 48,126, अगर आप मेरी वीडियो पहले से देख रहे हैं, आपकी याद होगा, मैंने पहले आपको ए हाँ हमें याद है, याद होगा, और इसमें और इसमें difference देखो कितना है, कितना भी नहीं है, पर कुछ point होगा ही तो difference है, समझो, तो यहां पर हमारे लिए कौन सा important level निकल क्या रहा है, 48,126, इसका breakout मिलता है, तो आपके लिए जो अगला important है, यह बहुत interesting है, यह 48,478, कौन सा है, यह 0.5 का है, और मैं आपको हमेसा क्या कहता हूँ, 0.5 और 0.618, यह काफी खतरनाक हो सकते हैं, जो market को hold करने की भी हिम्मत रखते हैं, market को reverse कराने की भी हिम्मत रखते हैं, लेकिन अगर इनका breakout आपको मिल गया, यह यह 0.618 से उपर चल गया, जो कि 48,837 है, तो possibility बढ momentum की उमीद हो सकती है, समझ में आगी की नहीं आतक चीज़े, सारी समझ में आ रही है की नहीं, पर अगर समझ में आ रही है, तो comment में लिख दिया करो, क्योंकि मुझे उससे idea लगता रहता है, नहीं समझ में आ रही, तो वो भी लिखा करो, क्यों समझ में नहीं आई, वो भी लिखा करो क्योंकि फिर हम उसे next वीडियो में cover करने की कोसिस करेंगे आए अब आगे का discussion करते हैं अगर bank nifty flat open होके आपको negative momentum दिखाता है तो वो discussion अब करें चुके हैं कि market को पहले इससे नीचे आने देना है 47,693 से अगर इससे नीचे चलने लगया तो previous day closing से नीचे रहेगा तो आपके लिए important support यही trend line बन जाएगी जो कि one day के time frame वाली है इसका breakdown मिल गया तो यह वाला zone 47,000 का important level है साथी साथ यहाँ पे previous day low भी है समझ में आगे आपको सार्चिए अब यहाँ पे हम discussion करते हैं अगर market gap up opening देता है gap up opening के दुरान आपको ध्यान क्या रखना है 48,000 पे focus रखना है पूरा अगर market 48,000 के आसपास आपको gap up opening दे देता है और breakout दे के ऊपर चलता है तो अगले important resistance 48,126 इसका breakout मिल गया 48,478 लेकिन अगर यहाँ से reverse आने लगा तो आप इस वाले zone पे focus रखें देखो previous day closing भी यहाँ पे है लेकिन फिर भी आप इस वाले zone पे focus रखेंगे 47,693 इससे नीचे आने देंगे फिर आपके लिए trend line काफी important support के रूप में एक्ट करेगी लेकिन अगर market आपको gap down opening दे देता है gap down opening में आप पूरा focus रखेंगे इसी वाले zone पे यहनकि 47,693 अगर market इससे के आसपास gap down open होके नीचे चलने लगया तो यह trend line important support फिर 47,000 और previous day लोग काफी important support रहेगा लेकिन अगर gap down opening देके market ने एक momentum दिखाया तो previous day high का breakout होने देंगे फिर आपके लिए अगला important resistance 48,000 के round आपके लिए possibilities हो सकती है तो दोस्तों interesting चीज़े समझ में आ रहेगी नहीं like कर दो वीडियो को और comment करके बता दो क्या one day के time frame पे कुछ और चीज़े यहाँ पे समझने लाइक है सिर्फ दो ही चीज़े थी एक तो यह trend line थी आपके लिए जिस पे market support लेके bounce कराए अगर इसका breakout मिल गया तो possibility बढ़ जाएगी कि market में आपको फिर से तेजी देखने को मिल सकती है और चीज़े क्या यहाँ पे समझने लाइक है दूसरी चीज़ आपके लिए समझने लाइक थी 48,000 का round level अगर market ने इसे भी निकाल दिया तो फिर से आपके लिए positive लहर आपके अंदर आ सकती है या market में फिर से एक momentum दिखाई दे सकता है तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही फिर मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए राम राम